नमस्का तो आप देख रहे हैं DV News एक कहाबत है कि किसी भी अच्छे काम के लिए ना तो कभी उम्र बाधा बनती है और ना ही कोई अर्चने आती है जरुरत सिर्फ कुछ कर गुजरने की होती है मिजोरम के 38 साल के लाव रिंग थारा उनमें से ही एक है सत्तर साल की उम्रे के बाद जब लोग सामानी तोर पर सोचना शुरू कर देते हैं तो अब तो आराम करनी का वक्त आ गया है लेकिन लाव रिंग थारा की लाखों लोगों के लिए किसी प्रेढ़ना से कम नहीं है आपको बता दे उनका पढ़ाई के प्रती जजवा बताता है कि उम्र माईने नहीं रखती है अब लाग रिंग थारा इस उम्र में पढ़ाई करने के लिए क्लास नौवी में दाखिला ले चुके हैं और हर रोज करीब 3 किलोमीटर की दूरी तैग करकर रोज स्कूल जाते हैं उनकी ख्वाइश है कि वो अंग्रेजी में अर्जी लिखने के साथ टीवी पर समाचार को देख सकें नौवी में दाखिला लेने से पहले उन्होंने कक्षा 2 तक की पढ़ाई की थी 1998 में उनकी पढ़ाई में पहला व्यावधान तब आया जब उनकी माँ दूसरे गाउं में जावसी 1998 में उन्होंने कक्षा 5 में दाखिल लिया निकिन पढ़ाई जारी नहीं रख सके हाला कि तमाम अर्चनों के वावजूत भी वो निजो भार्चा पढ़ने लिखने में काम्याब हुए आपको पता दे लाल रिंग थारा इस समय चौकिदारी का काम कर रहे हैं